श्रोताओं, मेरा डॉक्टर अशोक कुमार नागर का आपको सादर प्रणाम। आज मैं आपको भारत के ही नहीं बल्कि भारतीय महाद्वीप के सबसे बड़े योगी Guru Matsyendranatha की कथा सुनाने जा रहा हूँ। Guru Matsyendranatha भारत में नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक थे। Matsyendranatha हठ योग के प्रथम आचार्य और महासिद्ध पुरुष थे। Matsyendranatha के नौ नवनाथ जो हैं उनमें से पहले नवनाथ थे। इसके अतिरिक्त शिव उपासना का एक बहुत प्रसिद्ध विधि है जिसको Kaultantra Sadhana बोलते हैं। तो Kaultantra Sadhana के प्रवर्तक Guru Matsyendranatha थे। तंत्र शास्त्र का मतलब कोई जादू टोना नहीं है। भगवान शिव की भक्ति के लिए ये एक बहुत ही रहस्यमयी हठ योग पर आधारित पद्धति है, विधि है और ये उसके Tantra Yoga Sadhana के प्रवर्तक माने जाते हैं। श्रोताओं, आपको शायद ये मालूम होगा कि गुरु गोरखनाथ के ये गुरु थे। गुरु गोरखनाथ जो भारतीय महाद्वीप के बहुत बड़े योगी हुए हैं, ये उनके गुरु थे। Matsyendranatha के जन्म के बारे में यदि हम बहुत सारी पुस्तकों का अध्ययन करते हैं तो कोई निश्चित जानकारी, सटीक जानकारी, प्रमाणिक जानकारी कहीं किसी भी ग्रंथ में नहीं मिलती है। विद्वानों के अनुसार इनका जन्म ग्यारहवीं सदी से पूर्व Kamrup, जिसको अब Assam बोलते हैं, वहाँ पे चंद्रगिरी नामक किसी स्थान में हुआ। कुछ विद्वानों का मत है कि इनका जन्म एक मछुआरे परिवार में हुआ। इनके जन्म के बारे में बहुत सारी किंवदंतियां हैं, एक नहीं सैकड़ों किंवदंतियां Guru Matsyendranatha के बारे में हैं और सबका सार ये है कि ये जो आदिनाथ भगवान शिव हैं उनके अवतार थे।
जो अधिकांश ग्रंथों में जिस घटना का वर्णन है, जो किंवदंती है, वो इस प्रकार है कि एक बार कामरूप में और बंगाल में, उत्तरी बंगाल में समुद्र के किनारे भगवान शिव पार्वती को हठ योग के रहस्यों के बारे में बता रहे थे। हठ योग के रहस्यों की जानकारी एकांत द्वीप में माता पार्वती को भगवान शिव दे रहे थे। श्रोताओं, जो योग शास्त्र है, तंत्र शास्त्र है, इसके जो आदि गुरु हैं, पहले जानकार हैं जिन्होंने ये जानकारी ऋषि मुनियों और योग के गुरुओं को दी, वो थे भगवान शिव। तो भगवान शिव जो हैं वो प्रथम योगी हैं। तो भगवान शिव पार्वती जी को हठ योग की बहुत रहस्यमयी जानकारियाँ सुना रहे थे एकांत में। वहीं पर किनारे पर एक बहुत बड़ी मछली, मत्स्य जिसको बोलते हैं, वो आकर ये सारी जानकारियाँ सुनने लगी। उसने ये सारी जानकारी सुन ली और सुनने के बाद वो बिल्कुल स्थिर हो गई, पत्थर के समान हो गई, जैसे शिलालेख होता है। जब भगवान शिव को पता चला तो उनको बड़ी करुणा आई। उन्होंने उसको पानी से निकाला, उसका उद्धार किया और उसको मत्स्येंद्रनाथ के रूप में, एक सिद्ध के रूप में, योगी सिद्ध के रूप में परिवर्तित किया। तो क्योंकि इनका जन्म मछली से हुआ और मत्स्येंद्रनाथ का मतलब है जो मछलियों के राजा हैं, स्वामी हैं, मास्टर ऑफ ऑल फिश, तो उसका इसलिए इनका नाम जो है मत्स्येंद्रनाथ रखा गया। इसी कहानी को तरह तरह से तोड़ मरोड़ कर बहुत सारे किंवदंतियाँ हैं। दूसरी जो किंवदंतियाँ है उसके अनुसार यह है कि किसी ब्राह्मण के परिवार में एक बच्चे का जन्म हुआ और अशुभ लग्न या योग में होने के, ग्रह में होने के वजह से उसने वो बच्चा समुद्र में फेंक दिया। उसको एक बहुत बड़ी मछली ने निगल लिया और वो बच्चा मछली के पेट में काफ़ी दिन रहा। भगवान शिव क्षीर सागर के किनारे जब माता पार्वती को योग के रहस्यों के बारे में बता रहे थे तो उस बच्चे ने जो मछली के पेट में था ये सारी जानकारियाँ सुन ली और उसके बाद 12 साल तक मछली के पेट में रह के ही उसने इनका अभ्यास किया। उसके बाद वो एक बहुत बड़े सिद्ध योगी बन के मछली का पेट फाड़ कर बाहर आए और इस प्रकार इनके जन्म के बारे में ये किंवदंती है कि इनका जन्म मछली से हुआ। लेकिन अधिकांश विद्वान ये भी मानते हैं कि कामरूप के किसी परिवार में, मछुआरे परिवार में ग्यारहवीं शताब्दी से पूर्व इनका जन्म हुआ।
जहाँ तक इनके जन्म के काल के बारे में है तो बहुत सारी जो विद्वान हैं, जिसमें डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल हैं, राहुल सांकृत्यायन हैं, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, इसके अलावा डॉक्टर राम कुमार वर्मा हैं, बागची साहब हैं, बहुत लोगों ने अनुसंधान किए हैं, रिसर्च किए हैं और सबके अनुसंधान को पढ़ने पर ये लगता है कि सातवीं से बारहवीं सदी के बीच में इनका जन्म है और अधिकांश विद्वानों का मत है कि नौवीं या दसवीं सदी में इनका जन्म हुआ। ये नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक थे। श्रोताओं, नाथ एक ऐसा संप्रदाय है जो हिंदू धर्म का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। गंगा और यमुना दो नदियों के मिलने से एक बहुत अच्छे तीर्थ स्थान का जैसे सृजन होता है, इसी प्रकार एक नदी योग की है और दूसरी नदी जो है वो तंत्र शास्त्र की है। ये दोनों नदियाँ मिलकर और तंत्र शास्त्र से अमृत रूपी जल को लेके Guru Matsyendranatha ने कौल शक्ति साधना, जो तंत्र शास्त्र का ही एक भाग है, उसकी स्थापना की। यानी भगवान शिव को तंत्र के द्वारा और योग के द्वारा, प्राणायाम के द्वारा प्राप्त करने का जो एक विधि है, उसको कौल साधना बोलते हैं, कौलाचार बोलते हैं। और मत्स्येंद्रनाथ ने एक पुस्तक लिखी है जिसको बोलते हैं कौल ज्ञान निर्णय। तो कौल ज्ञान निर्णय जो है तंत्र शास्त्र के ऊपर सबसे प्रमाणिक किताब है। इसके बाद ग्यारहवीं शताब्दी में कश्मीर में एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं अभिनव गुप्त। और अभिनव गुप्त ने अपने जो ग्रंथ है तंत्र शास्त्र, अभिनव गुप्त को कश्मीर में शैव धर्म का संस्थापक कहा जाता है, यानी भगवान शिव की भक्ति के वो पितामह थे, फादर थे, उन्होंने ही कश्मीर में भगवान शिव की भक्ति को प्रारंभ किया। He is known as the father of Kashmir Shaivism. तो उन्होंने जो अपनी पुस्तक लिखी है तंत्र लोक, उसमें वो सबसे पहले Guru Matsyendranatha को मच्छंद विभू कह के इनका अभिवादन करते हैं, इनको नमस्कार करते हैं। तो क्योंकि अभिनव गुप्त दसवीं सदी और ग्यारहवीं सदी में हुए हैं, ग्यारहवीं सदी के प्रारंभ में। तो उससे पहले ये अभिनव इनका Guru Matsyendranatha का काल होना चाहिए, यानी नौवीं या दसवीं शताब्दी में इनका काल होना चाहिए, जो अभिनव गुप्त द्वारा लिखे ग्रंथ से प्रमाणित होता है। तो अभिनव गुप्त ने इनको मच्छंद विभू कह के इनका नमस्कार किया है। कहने का मेरा तात्पर्य है कि कश्मीर में जो शैविज्म है उसके भी जो आचार्य हैं वो मत्स्येंद्रनाथ हैं। मत्स्येंद्रनाथ के आठ शिष्य थे और सबसे प्रमुख शिष्य थे गोरखनाथ। दूसरे जो शिष्य थे जालंधरनाथ, कानपीनाथ या कृष्णपाद भी बोलते हैं इनको। उसके बाद इनके शिष्य थे चरपटीनाथ, रैवर रैवरनाथ और नागनाथ और भरत हरिनाथ। तो इस प्रकार इनके आठ शिष्य थे और नौवे खुद मत्स्येंद्रनाथ, ये नौ मिलके जो है नौनाथ कहा, कहे जाते हैं, जिनकी बड़ी मान्यता है योग शास्त्र में। श्रोताओं, जो गुरु गोरखनाथ हैं उनके जन्म से भी मत्स्येंद्रनाथ का बड़ा भारी किंवदंतियाँ हैं, बहुत सारी। कहा नहीं जा सकता कि उनमें कितनी सच्चाई है, लेकिन सबसे जो प्रसिद्ध किंवदंती है कि Guru Matsyendranatha एक बार देश में भ्रमण कर रहे थे, तो वहाँ पर एक घर में भिक्षा मांगने गए। वहाँ की जो गृहिणी थी वो भिक्षा देने आई, लेकिन Guru Matsyendranatha को देखकर लगा कि ये स्त्री जो है विषाद में है, दुखी है। उन्होंने उससे उसका दुख का कारण पूछा तो उस स्त्री ने बताया कि उसके पास सब कुछ है लेकिन उसके पास कोई संतान नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि Guru Matsyendranatha ने अपनी झोली में से निकाल के एक भभूत उस महिला को दी कि आप इसको सेवन कर लीजिए, आपको पुत्र प्राप्ति होगी। लेकिन और जो उसकी साथ की महिलाएं थीं उनके बहकावे में आके उसने इस भभूति का सेवन नहीं किया, इसको गोबर के ढेर के ऊपर फेंक दिया। बारह साल बाद Guru Matsyendranatha, संयोग की बात है कि फिर उसी गांव में आए और उसी गांव में उस घर में भिक्षा मांगने गए और उस स्त्री से पूछा कि भाई आपका पुत्र कहाँ है? वो स्त्री समझ गई, उसने सारी बात सच्चाई से बता दी कि उसने उस भभूति का सेवन नहीं किया। मत्स्येंद्रनाथ ने कहा था, वो तो योग द्वारा, मंत्रों द्वारा सिद्ध भभूति थी, वो बेकार नहीं जा सकती, आपने कहाँ फेंकी है? कहते हैं वो औरत उनको उस गोबर के ढेर के पास ले गई और गुरु मत्स्येंद्रनाथ ने आवाज़ लगाई, अलख निरंजन, और एक बारह साल का बहुत सुंदर बच्चा वहाँ से प्रकट हुआ। तो इस तरह उसका नाम गोरक्षनाथ या गोरखनाथ रखा गया और गुरु मत्स्येंद्रनाथ अपने साथ ही उसको योगी बनाने के लिए ले गए। अब कहा नहीं जा सकता कि इन घटनाओं में क्या सच्चाई है, लेकिन इस तरह की घटनाएँ एक नहीं अनेक ग्रंथों में मिलती हैं। तो मत्स्येंद्रनाथ गुरु गोरखनाथ के गुरु भी थे। एक नेपाल में सबसे जो पूजनीय गुरु हैं वो गोरखनाथ हैं और मत्स्येंद्रनाथ हैं। ललितपुर और पाटन एक एरिया है, जिला है वहाँ पर, पाटन क्षेत्र में ललितपुर। वहाँ पे हर साल अप्रैल मई में एक बहुत ही बड़ी यात्रा निकाली जाती है, जिसको राटो मत्स्येंद्र यात्रा बोलते हैं। मत्स्येंद्रनाथ की यादगार में एक लकड़ी का रथ जो है वहाँ पर इनकी मूर्ति रख के यात्रा निकाली जाती है। ये यात्रा बहुत पवित्र यात्रा है, पूरे नेपाल में सबसे पवित्र है और राजकीय स्तर पर इसका आयोजन किया जाता है। तो इसके पीछे घटना है कि एक बार गुरु गोरखनाथ नेपाल गए, लेकिन वहाँ कुछ लोगों ने इनका जितना स्वागत होना चाहिए था उतना स्वागत नहीं किया। तो गुरु गुरु गोरखनाथ कुछ नाराज़ हो गए और वहाँ जो नेपाली लोगों में ये विश्वास है कि वहाँ जो वर्षा होती है वो सर्पों के कारण होती है। तो उन्होंने उन सर्पों को अपने वश में कर लिया। नतीजा ये हुआ कि नेपाल में वर्षा नहीं हुई, सूखा पड़ गया। वहाँ के राजा ने अपने मंत्री से सलाह की, बुद्धदेव शायद उस मंत्री का नाम था, और उसने बताया कि ये सब गुरु गोरखनाथ की वजह से है। और निश्चय किया गया कि जो इनके गुरु हैं मत्स्येंद्रनाथ, और उस समय वो कामरूप में कदली वन में वो तपस्या कर रहे थे, उनको बुलाया जाए। गुरु मत्स्येंद्रनाथ नेपाल गए। जब गोरखनाथ जी को पता चला तो वो उनके स्वागत में अपना आसन छोड़कर गए और उसके बाद वहाँ पर काफ़ी वर्षा हुई। तो वहाँ पे मत्स्येंद्रनाथ को वर्षा का देवता माना जाता है, योग के साथ साथ वर्षा का देवता माना जाता है। और हर साल जो है एक बहुत बड़ी यात्रा जो है नेपाल में गुरु मत्स्येंद्रनाथ की याद में ललितपुर पाटन एरिया में आयोजित की जाती है। गुरु मत्स्येंद्रनाथ ने एक योग शास्त्र की जो तंत्र विज्ञान पर आधारित शाखा है, जिसको कौल भक्ति साधना बोलते हैं, कौल आचार बोलते हैं, उसके वे ये प्रवर्तक माने जाते हैं, उसको प्रारंभ किया इन्होंने। तंत्र शास्त्र में सात कौलाचार हैं। सात कौलाचार का मतलब है कि भगवान शिव को प्राप्त करने की सात विधियाँ हैं। पहला है वेदाचार, वेदों के माध्यम से हम भगवान शिव को प्राप्त करें। वेदाचार से श्रेष्ठ है वैष्णवाचार, वैष्णवाचार से भी श्रेष्ठ है सेवाचार, सेवाचार से भी श्रेष्ठ है शाक्ताचार, शक्ति के द्वारा शक्ति की पूजन। और शाक्ताचार के चार भाग हैं, वामाचार, दक्षिणाचार, सिद्धांताचार और कौल शास्त्र। तो सातों आचारों में जो तंत्र शास्त्र के आचार हैं, सातों विधियां हैं, जो एक से एक बढ़ के हैं, उनमें सबसे श्रेष्ठ है कौलाचार। और Guru Matsyendranatha ने पहली बार कौलाचार द्वारा, कौलाचार शक्ति साधना और तंत्र साधना द्वारा भगवान शिव को प्राप्त करने की विधि का आविष्कार किया। और इन्होंने जो पुस्तक लिखी है कौल ज्ञान निर्णय, कौल ज्ञान निर्णय तंत्र शास्त्र के ऊपर लिखी गई पहली पुस्तक है। संसार की अनेक भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है। और इसमें ये बताया गया है कि मैंने जैसे बताया कि सबसे तंत्र शास्त्र में सबसे अच्छा जो आचार है, विधि है, वो कौलाचार है। अब ये श्रोताओं, आपके मस्तिष्क में सवाल होगा कि ये क्या है, तो इसका मैं आपको बहुत संक्षिप्त में सार बता रहा हूँ कि कौलाचार का मतलब है जो मूलाधार चक्र में जो कुंडली है और जो अप्रबुद्ध अवस्था में है, सुप्त अवस्था में है और शक्ति का बहुत बड़ा केंद्र है, उसको जागृत अवस्था में लाकर तंत्र द्वारा, हठ योग द्वारा और प्राणायाम द्वारा नाभि चक्र, जो मूलाधार चक्र से स्वाधिष्ठान चक्र में लाया जाए, स्वाधिष्ठान चक्र के बाद उसको नाभि में मणिपुर चक्र में स्थित सुषुम्ना नाड़ी में प्रवेश कराकर अनाहत चक्र में ले जाया जाए, विशुद्धि चक्र में गले में स्थित ले जाया जाए और दो दोनों भावों के बीच में जो आज्ञा चक्र है वहाँ ले जाकर उसको सहस्त्र चक्र में, सहस्त्रार्थ जो चक्र है, एक हज़ार कमल वालों जो चक्र है, जो हमारी जहाँ सिर में चोटी होती है वहाँ पर स्थित है, वहाँ पे परम शिव से उसका मिलन कराया जाए।
तो कुंडलिनी शक्ति का परम शिव से मिलन कराना ही कौल शास्त्र का सिद्धांत है। साबर चिंतामणि एक ग्रंथ है, उसमें ये बताया गया है कि एक बार पार्वती जी को इन्होंने बताया भगवान शिव ने कि ये जो बहुत शक्तिशाली और बहुत बड़े योगी हैं मत्स्येंद्रनाथ, ये मेरे ही अवतार हैं। He is my yogic manifestation, यानी मेरे ही योगी, ये योग के अवतार हैं। तो ये जो भगवान शिव को से मिलन की कुंडली जागृत द्वारा जो ये विधि है तंत्र शास्त्र की, इसके प्रवर्तक गुरु मत्स्येंद्रनाथ हैं। और मत्स्येंद्रनाथ ने बहुत सारे ग्रंथों की रचना की, बहुत सारे जो कहना चाहिए कि पूरे भारत में नहीं, नेपाल में दूर दूर तक इन्होंने भ्रमण किया और बहुत सारे जो योगी हुए हैं, जो चौरासी सिद्ध हैं, और उन सिद्धों में भगवान शिव के बाद जो पहले सिद्ध हैं वो मत्स्येंद्रनाथ हैं। एक बहुत बड़े योगी हुए हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है हठ योग प्रदीपिका। स्वातरामा स्वातरामा मुनिंद्र ने जो किताब लिखी है हठ योग प्रदीपिका, उसमें वो लिखते हैं कि कुछ योगी ऐसे हैं जिनमें दो नाम मैं आप बता दूं, बहुत सारे योगी हैं जिसमें मत्स्येंद्रनाथ हैं, गुरु गोरखनाथ हैं, जो कालखंड को भेद कर काल से परे हैं ये, यानी समय सीमा कुछ नहीं है इनकी, ये पूरे भूमंडल में भ्रमण करते रहते हैं। कहने का मतलब है हर युग में ये लोग जो हैं जीवित हैं और ये लोग हठ योग के द्वारा, तंत्र योग के द्वारा इन्होंने ऐसी ऐसी सिद्धियां प्राप्त की है कि ये कालखंड से परे हैं। इनका ना कोई जन्म है ना कोई मृत्यु है। श्रोताओं, भारत में जो योग का बहुत आजकल काफ़ी प्रचार हो रहा है, तो उसमें गुरु मत्स्येंद्रनाथ, गुरु गोरखनाथ और इन द्वारा रचित जो बहुत सारी मूल पुस्तकें हैं, हठ योग प्रदीपिका है स्वात वर्मा की, इनका एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इनमें ज्ञान भरा पड़ा है और केवल यही है कि हम लोग कैसे उन पुस्तकों को पढ़ें और उसके बाद किसी गुरु के सानिध्य में रह के हम ये जो हठ योग साधना है, कुंडली जागरण है, इनका अभ्यास करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। इन्हीं शब्दों के साथ अब मैं अपने इस वीडियो को विराम देता हूँ। आपको यदि अच्छा लगे तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।